नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by KR. So friends, today we will be discussing about share market, जहां पर निफ्टी फिफ्टी के बारे में सपोर्ट रेजिस्टेंस कहां पर है, निफ्टी बैंक के बारे में, यूएस इंडाइसेस, खासकर यूएस इंडाइसेस फ्यूचर को चेक करेंगे आज, एफआईआई डेटा का क्या अभी हालचाल है, उसको क्या हुआ, उसमें खरीदारी हुआ बिकवाली, उसको चेक करेंगे। चार्ट में चेक करेंगे निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी बैंक का सपोर्ट रेजिस्टेंस कहां पर है, एंड प्लस IT stocks आज क्यों फोकस में है एंड, uh, उसको भी चेक करेंगे। एंड then SUGAR STOCKS, आज SUGAR STOCKS को लेकर के एक नेगेटिव अपडेट आ रहा है उसको चेक करेंगे। Zee Entertainment में सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पर है, क्या नए अपडेट्स आ रहे हैं उसको चेक करेंगे। NBCC को लेकर के क्या पॉजिटिव डेवलपमेंट है उसको भी चेक करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, वन बाय वन सभी चीजों को चेक किया जाए। तो फ्रेंड, फ्रेंड देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी, जैसा कि हम लोगों ने लास्ट हम लोगों ने डिस्कशन किया था, जहां पर हम लोगों ने अच्छे तरीके से डिस्कस किया था कि 22,150 के ऊपर सस्टेन करेगा, क्लोजिंग आएगा या फिर उसके ऊपर क्रॉस करेगा तो अच्छा खासा आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन इमीडिएट हर्डल इसके लिए रेसिस्टेंस रहेगा 22,249, देख सकते हैं इस जगह पर ये रेसिस्टेंस का काम करेगा, इसको तोड़ेगा तो फिर अच्छा खासा ब्लू स्काई जोन में चली जाएगी। आज अच्छा खासा गैप अप ओपनिंग रहा था, लेकिन उसके बाद जो रहता फिर अच्छा खासा बिकवाली का माहौल क्रिएट हो गया। तो अब ये उठा पटक रहेगा, आज एक्सपायरी भी है निफ्टी का। तो अब दूसरा है, अब चेक करते हैं निफ्टी बैंक को लेकर के। तो फ्रेंड यहाँ भी थोड़ा नेगेटिव सेंटीमेंट है, हालांकि निफ्टी ये सपोर्ट के पास ही है, forty six thousand nine fifty nine, forty, forty seven thousand nine, forty seven thousand इसके लिए सपोर्ट का काम करेगा। लेकिन आज हो सकता है निफ्टी बैंक से आपको सपोर्ट ना मिले, बिकॉज यहाँ पर दूसरा जो दूसरे जो सेक्टर्स खड़े हो रहे हैं सपोर्ट करने के लिए, वो एक तो है आपका फाइनेंशियल सेक्टर्स है, एनबीएफसी है वो सपोर्ट करने के लिए तैयार है। जहां पर देख सकते हैं JIO FINANCE आज तीन परसेंट का उछाल है। बस ये देखने वाली बात है कि तीन सौ के ऊपर यहाँ पर बिकवाली आती है या फिर यहाँ पर सस्टेन करता है, इसलिए आपको इस जगह पर बहुत ही ध्यान से ट्रेड करना है। थ्री हंड्रेड बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, हालांकि आज इसने थ्री हंड्रेड, तीन सौ एक रुपये नब्बे पैसा का हाई भी बनाया जियो फाइनेंशियल्स। सो आपको एनबीएफसी में भी खासकर फोकस करना है। दूसरा आपको फोकस करना है आपको IT stocks में। एंड चलिए मेजर इंडस्ट्रीज को पहले चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, नाइट सेशन में डाउ जोन्स में हरी ग्रीन क्लोजिंग आई थी, हरा क्लोजिंग था, देख सकते हैं forty eight point four four, zero point one three percent उछाल के साथ। NASDAQ में हालांकि रेड क्लोजिंग था, zero point three two percent गिरावट के साथ। स्मॉल कैप में zero point five two percent गिरावट के साथ क्लोजिंग हुआ था। लेकिन जैसा ही निफ्टी, निफ्टी ने डाउ फ्यूचर्स पर आप चेक कीजिएगा तो आज डाउ फ्यूचर्स मॉर्निंग आवर्स में देख सकते हैं लगभग one point five one percent का इसमें उछाल देखने को मिला। टू सिक्सटी फोर पर देख सकते हैं पॉइंट के टर्म में इतना बड़ा उछाल है NASDAQ में खासकर, एंड इस कारण से हमारा मार्केट में भी इसका असर पड़ सकता है। और जितने भी आप इंडाइसेस देखिएगा यूएस फ्यूचर्स में सब देखिए ग्रीन है आज, तो इसलिए बहुत ही ध्यान से आपको कोई भी ट्रेड इनिशिएट करना है, खासकर IT stocks को आपको आपको अपने फोकस में रखना है आज के दिन में। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्यों NASDAQ में इतना उछाल के पीछे रीजन क्या है? क्योंकि NVIDIA जो कंपनी है उन्होंने अपने रेवेन्यू पोस्ट किया यहाँ पर two sixty five percent up है ऑन बूमिंग एआई बिजनेस। तो फ्रेंड उनकी जो कंपनी NVIDIA अच्छा खासा रिजल्ट आया है, इस कारण से अच्छी खासी तेजी देखने को मिला, खास तक IT shares में अच्छा खासा अब पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला है। हमारे IT shares में चेक कीजिएगा तो एसएल टेक्नोलॉजीज में zero point eight six percent का उछाल है। देन आफ्टर दैट इन्फोसिस में बहुत ज्यादा नहीं, जीरो पॉइंट जीरो एट, एम्फेसिस में लगभग दो परसेंट का, और उसके अलावा ओरेकल में बहुत ज़्यादा नहीं, 0.23 परसेंट है। टीसीएस में आधा परसेंट का उछाल है, टेक महिंद्रा में 0.76 परसेंट एंड विप्रो में 0.51 परसेंट। अब ये देखने वाली बात है, खासकर फोकस कीजिएगा विप्रो में, देन आफ्टर दैट आप टीसीएस में फोकस कर, कर, कर सकते हैं, एचसीएल टेक में फोकस कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा आज आपको मूवमेंट दे सकता है। आगे बढ़ते हैं विथ कमोडिटी मार्केट, कमोडिटी को देखिएगा आप तो कमोडिटी का हाल बहुत ज्यादा नहीं है, एक सीमित दायरे में ट्रेड कर रही है। क्रूड ऑयल में 78 में जब लगभग 0.14 पर, 0.18 परसेंट का उछाल के साथ, ब्रेंट 0.14, नेचुरल गैस में आज एक परसेंट का गिरावट है, कल 12 परसेंट तेरह परसेंट का उछाल देखने को मिला है। गोल्ड भी 0.13, सिल्वर 0.21 परसेंट उछाल एंड उसके अलावा जब भी जितनी भी आप कमोडिटीज को देखिएगा तो सीमित दायरे में ट्रेड कर रही है। SUGAR STOCKS को लेकर के नेगेटिव आया है, जहां पर sugar stocks turn bitter as centre raises fair prices to 340 a quintal. Centre ने अनाउंस किया है an increase in sugar cane fair and remunerative price FRP to 340 a quintal, जो कि है अप बढ़ गया है आठ परसेंट फ्रॉम करंट एफआरपी। तो आठ परसेंट से बढ़कर आ रहा है, आठ परसेंट बढ़ गया एफआरपी इनका। इस कारण से शुगर स्टॉक आज इसमें नेगेटिव सेंटिमेंट आपको देखने को मिल सकता है, गिरावट आ सकती है। इंडाइसेस चार्ट में चेक कीजिएगा तो निफ्टी फिफ्टी का सबसे पहला चाहिए तो 21,000 देख सकते हैं इस जगह पे जो हमारा लाइन है 21,950, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट, 950 इसको इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिलेगा। एंड वहीं से ही देखिए फिर से यहाँ पर इसमें उछाल आ रहा है, तो इस चीज को आपको ध्यान में रख करके ट्रेड करना है। और ऊपर में रेसिस्टेंस रहेगा 22,140, 150 के रेंज में रेसिस्टेंस है, और वो टूटेगा तो फिर बाईस हजार एक सौ पचास, बाईस हजार दो सौ पचास, twenty two thousand one two fifty इसके लिए रेसिस्टेंस का काम करेगा। तो ये चार्ट है निफ्टी फिफ्टी का, निफ्टी बैंक का देख सकते हैं अपने जो सपोर्ट का लेवल था 47,000 के नीचे जा रहा है, ये सपोर्ट है, आ, लेकिन फिर भी सौ हंड्रेड पॉइंट इधर उधर आप ले सकते हैं। आ, ये सपोर्ट के पास ही ट्रेड कर रही है, इसलिए आपको इस, इसमें भी ध्यान से हो सकता है कंसोलिडेट थोड़ा करे इस जगह पर। निफ्टी आईटी जो रहता है उसमें खासकर पॉजिटिव मोमेंटम है, बिल्कुल अपने सपोर्ट के पास 37,250 के अराउंड में इसका सपोर्ट था, उसी जगह से इसको सपोर्ट मिल रहा है। एंड रेसिस्टेंस रहेगा 37,900, वो टूटेगा तो फिर और आपको तेजी देखने को मिल सकता है। एफ आई डी डेटा तो एफ आई पॉजिटिव साइड में थे, 284 करोड़ का बाइंग किया था, उसके अगेंस्ट में डी आई ने थोड़ी बिकवाली की थी। तो आज देखने वाली बात है कि कौन खरीदता है और कौन बेचता है आज के दिन में। ओके, अब स्टॉक स्पेसिफिक बातें करें तो यहाँ पर Zee Entertainment को, को लेकर रिपोर्ट आ रहा है, देख सकते हैं इक्कीस फरवरी को आया था मार्केट क्लोज के बाद, जैसे मैंने बताया कुछ भी अपडेट मार्केट क्लोज के बाद ही आता है यहाँ इस शेयर में। तो Zee Entertainment ने डिनाई किया report of financial irregularities amid stocks decline. तो उनका कहना है कि जो भी अभी सेबी की तरफ से एलिगेशन लगे हैं वो गलत है और वो डिनाई कर रहे हैं। और आ, दूसरा अपडेट आ रहा है, सेबी अब क्वेश्चन करेगी Zee top brass including Subhash Chandra Punit Goenka on fund diversion, तो उसको लेकर के अब बातचीत स्टार्ट कर रहे हैं लोग। तो ये भी अपडेट आ रहा है आज के दिन में। तो अभी शेयर में बहुत ज्यादा मोमेंटम नहीं है, लेकिन फ्रेंड हमारा जो लाइन खींचा हुआ है देख सकते हैं 160, इसके लिए 160, 161 के रेंज में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, वो अभी तक टूटा नहीं है। आज भी देख सकते हैं यहाँ पर इसी जगह से यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है। एंड फिर देख सकते हैं रेसिस्टेंस रहेगा 179 रुपीज, और दूसरा इससे पहले 175 एक रेसिस्टेंस का काम करेगा, 175 भी रेसिस्टेंस का काम करेगा। तो दस रुपए के रेंज में ये मूव कर सकती है। कुछ अच्छा पॉजिटिव न्यूज आया तो अच्छा खासा आपको तेजी भी देखने को मिल सकता है। लेकिन इस चीज को ध्यान दीजिएगा, 24 टू 48 आवर्स का टाइम दिया गया था, कभी भी कुछ भी अपडेट आ सकता है। तो इसलिए आप इस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलता रहे रेगुलरली। ओके, अब NBCC को लेकर अपडेट आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को अपडेट आया था, जहाँ पर development of unused and purchasable F A R for five numbers greater Noida project valuing ten thousand crore का, तो दस हजार करोड़ का यहाँ पर आम्रपाली प्रोजेक्ट जो है उसको लेकर के अप्रूवल आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो कौन कौन सा है आप इसको यहाँ पर रीड आउट कर सकते हो। तो ये पॉजिटिव अपडेट NBCC को लेकर के आ रहा है। तो फ्रेंड ये था important update regarding the share market stocks specific में मैंने बातें की। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.